उट की गर्दन की कहानी राजा अकबर बीरबल की हाजर जवाबी के बड़े कायल थे एक दिन राजा अकबर ने दर्बार में खुश होकर बीरबल को कुछ पुरसकार देने की घोषना की मगर यह घोषना बस घोषना होकर ही रह गई बहुत दिन गुजर गए परंतु बीरबल को उनका पुरसकार प्राप्त नहीं हुआ महाराज अकबर बीरबल को इनाम देना भूल गए बीरबल बड़ी ही उलज़न में थे कि महाराज को याद दिलाया जाए तो कैसे एक दिन महाराज अकबर यमुना नदी के किनारे शाम की सेर पर निकले बीरबल भी उनके साथ थे महाराज ने वहाँ एक उट को घुमते देखा उनके मन में एक प्रशन उठा उन्होंने बीरबल से पूछा बीरबल बताओ उट की गरदन मुड़ी क्यों होती है बीरबल ने सोचा महाराज को उनका वादा याद दिलाने का यह सही समय है बीरबल ने जवाब दिया महाराज यह उट किसी से वादा करके भूल गया है जिसके कारण उट की गरदन मुड़ गई है महाराज कहते हैं मतलब की जो भी अपना वादा भूल जाता है तो भगवान उनकी गर्दन ऊट की तरह मूर देता है ये एक तरह की सजा है तभी राजा अकबर को ध्यान आता है कि वो भी तो बीरबल से किया अपना एक वादा भूल गए है उन्होंने बीर्बल से जल्दी से महल को चलने के लिए कहा और महल में पहुँचते ही सबसे पहले महाराज ने बीर्बल को पुरसकार की धनराशी उसे सौप दी और बीरबल से बोले मेरी गर्दन तो उट की तरह नहीं मुडेगी न और ये कहकर अकबर अपनी हसी नहीं रोक पाए इस तरह बीरबल ने अपनी चतुराई से बिना मांगे अपना पुरसकार राजा से प्राप्त किया इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें अपने द्वारा किये गए वादों को याद रखना चाहिए और समय पर पूरा कर देना चाहिए